नमस्ते दोस्तों, Yes Academy यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और मैं NavinKushwaha आज एक विशेष जनरल स्टडी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं हम, जो कई दिनों से हमने हम सुन रहे हैं और आप सभी सुन रहे हैं कि इंडिया और चाइना क्या लड़ाई हो रही है और हम उसमें चाइना के सामान को बाइकआउट किया जाए, चाइना के सामान हम परचेज ना करें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के ऊपर कुछ छोटी सी इंफॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं कि चाइना से हम कितना सामान एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं, हम कितना एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं और चाइना से वाले कितना एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं पूरे वर्ल्ड में और इंडिया में। उसके हम आपको थोड़ी सी स्लाइड के हिसाब से एक बताएंगे जो दो से तीन मिनट का होगा, वो उससे आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा कि हम क्या बताना चाहते हैं। लेकिन बहुत दिनों से चल रहा है कि हम चाइना के सामानों को बाइकआउट किया जाए। तो दोस्तों मेरा ये कहना है, हम किसी चीज़ के लिए विरोध में नहीं बैठे हैं, लेकिन हम ये बोल रहे हैं चाइना के सामान को बाइकआउट करें बहुत अच्छी बात है, लेकिन कितने दिन के लिए और कितने समय के लिए। इसी तरह दो साल डेढ़ साल पहले भी दीपावली के समय में और कई बार इस तरह हो चुका है दो से तीन सालों में कि चाइना के सामान को बाइकआउट किया जाए, लेकिन फिर भी हम वापस से ही वो इस्तेमाल करने लगते हैं। जब तक आप मन से अपने मन से नहीं डिसाइड करेंगे कि हमें चाइना के सामान लेना ही नहीं है, तब तक आप डिसाइड नहीं कर पाएंगे। मेरा मानना है कि जैसे अब बहुत सारे ओप्पो वीवो के मोबाइल आते हैं, अब आपको कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है, वही लेना है मुझे। आप बोलते हैं कि हमें सैमसंग नहीं पसंद है, ये नहीं पसंद है। मेरा ये मानना है कि आप अगर बोल रहे हैं चाइना को सामान को बाइकआउट करना है तो बाइकआउट करिए, हर तरह से करिए, ठीक है दोस्तों। लेकिन उसके सामने हम अपनी चीज़ों को भी एक्सेप्ट करने का करें, एक्सेप्ट कर सकते हैं और अच्छी तरह करें, जिससे बहुत ही अच्छा और रिजल्ट अच्छा आएगा। दो तीन दिनों से न्यूज़ में हमने देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग अपने घर के चाइना के सामान, चाइना के टीवी, चाइना के खिलौने और बहुत सारे दिल्ली से लेके हर जगह, बहुत जगहों में जो छोटे-छोटे उद्योग बिजनेसमैन हैं जो खिलौने बेचते हैं या जो भी हों, उन्होंने बाई सामानों को जलाया है और बाइकआउट उन्होंने डिसाइड किया है कि हम आज से चाइना का माल सामान नहीं बेचेंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत अच्छी बात है, मैं तो सबसे अच्छे बेस्ट है। लेकिन दोस्तों इससे हमारा फ़ायदा या नुकसान वो अलग चीज़ है। हमें सरकार को बोलना होगा कि सरकार कुछ ऐसा करे जिस जिन चीज़ों पर हम डिपेंड है चाइना के ऊपर, उसे धीरे धीरे अगर हमारी सरकार, हमारे देश की सरकार, वो कोई भी सरकार हो, वो उस प्रोडक्ट को प्रोडक्ट को बनाने भारत में ही बन जाए, ऐसा कुछ किया जाए और इसके ऊपर कदम अगर उठाया जाए तो हम इंडिपेंडेंट नहीं रहेंगे किसी के ऊपर। इसी तरह हमने चार्ट में जो बताया है, लेकिन तब भी हमको आपको बता दें कि हम चाइना से जो सामान मंगा रहे हैं वो उनके परसेंटेजों में कुछ खास नहीं है। हम आपको अभी चार्ट दिखाएंगे थोड़ी देर में, तो आप उसमें देखिएगा कि कुछ खास नहीं है। कितना है? तीन परसेंट उनके टोटल एक्सपोर्ट में, मतलब चाइना पूरे विश्व में जितना भी एक्सपोर्ट करता है उसका तीन ही परसेंट हम ले रहे हैं। उस तीन परसेंट में बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इलेक्ट्रिक हैं या फिर केमिकल्स हैं वगैरह वगैरह, बहुत सारे हैं। तो दोस्तों ये तो हम आपको स्लाइड में दिखा देंगे, आप देख भी लेंगे, लेकिन देखिए अभी क्या-क्या चाइना कर रहा है हर तरह से। नेपाल अचानक से खड़ा हो गया, कईयों साल से चल रहा है उसका लफड़ा, अचानक से खड़ा हो गया। चाइना ने नेपाल की कुछ ज़मीनें जब्त कर, हड़प कर ली हैं, जो उनकी फितरत है। तो मेरा ये मानना है कि आपको चाइना के ऊपर जो भी गुस्सा आ रहा हो, आप उनका बाइकआउट करिए, अपने तरफ से बाइकआउट करिए, उसको चिल्ला चिल्ली या चिल्लाना मत करिए कि मुझे च-, मैं बाइकआउट कर रहा हूँ, मुझे नहीं चाहिए, मैं नहीं लूँगा। नहीं लेना है तो मन में ठान लीजिए और लेना बंद कर दीजिए। सबसे अच्छा और आसान तरीका यही है कि हम जितने भी अच्छी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, आयुर्वेदिक, आयुर्वेद हमारे यहाँ से पूरे विश्व में अपनाया जा रहा है, योगा, योग हमारे यहाँ से पूरे विश्व में अपनाया जा रहा है। विश्व के बड़े-बड़े टीचिंग स्टाफ में या फिर ब-, बहुत सारे सीईओ भारतीय हैं, तो क्यों नहीं हो सकते? इंडियन प्रोडक्ट का क्यों नहीं इस्तेमाल किया जा सकता? तो मेरा ये मानना है कि आप इसके लिए कोई भी शोर सल्ला-, शराबा मत करें और बहुत बड़ा नुकसान नहीं हो रहा है इंडिया को। चाइना से अगर हम सामान न-, मंगाना बंद कर देंगे तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, इकोनॉमिक्स बैठ जाएगी, ये सब गलत है, ये सब चीज़ें गलत है। मैं मान लूँ, आप खुद ही देखिए और खुद ही बाद में सोचिए, और बहुत सारे यूट्यूब में वीडियो बता रहे हैं, देखने को मिल रहे हैं आपको, तो देखिए। हम बहुत ही जल्दी और भी वीडियो बत-, डालेंगे जो आपको अच्छे से अच्छे लगेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो स्लाइड देखिए अब। चलिए दोस्तों, थोड़ा ग्राफ के अनुसार दिख, हिसाब से दिखाते हैं कि चाइना, चाइना जो है इंडिया में कितना इन्वेस्ट करता है, एक हज़ार नौ सौ सात पॉइंट पाँच मिलियन इन्वेस्ट कर, इन्वेस्टर है, मतलब इतने रुपए का इन्वेस्ट किया गया है भारत में। ठीक है दोस्तों, अब जरा इस तरफ के चार्ट में देखिए आप कि विज-, ये 2016 के आंकड़े हैं कि भारत में, भारत में कितने लोग विजिट करने आए चाइना, चाइना से। तो भारत में चाइना से विजिट करने आए हैं 2.5 लाख, जबकि चा-, भारत से चाइना कितने गए हैं, 8 लाख लोग। कब के डिजिट हैं ये, 2016 के। तो हमारा ये ग्राफ देख सकते हैं, 8 लाख विजिटर हम यहाँ से चाइना गए हैं और 2.5 लाख वहाँ से यहाँ आए हैं। कंपनी इन्वेस्टमेंट या जो भी सर्चिंग के लिए जो भी समझ सकते हैं आप, ठीक है।
ओके, इंडिया और चाइना के ट्रेड के बारे में जान लीजिए जरा कि एक्सपोर्ट इंडिया कितना एक्सपोर्ट करता है तो सोलह हज़ार सात सौ बावन पॉइंट बीस मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट करता है। जबकि इंपोर्ट की बात करें तो सत्तर हज़ार तीन सौ उन्नीस पॉइंट चौंसठ मिलियन डॉलर का इंपोर्ट करता है। तो हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में भी देख सकते हैं कि कितना बड़ा गैप है, जिसमें सोलह हज़ार और सत सेवन सत्तर हज़ार। ठीक है दोस्तों, अब इंडिया कौन कौन सी चीज़ें इंपोर्ट ज़्यादा करवाता है तो आप देख सकते हैं electric mechanical and parts 18 billion dollar लेता है, मतलब 29 प्रतिशत। न्यूक्लियर के बारे में अगर बोला जाए, न्यूक्लियर रिएक्टर्स और अदर्स, तो 13 बिलियन डॉलर। फिर बाद में ऑर्गेनिक केमिकल में 7.5 बिलियन डॉलर। फिर अदर्स इस तरह दो और आयरन स्टील कुछ खास नहीं लेता था, एक बिलियन डॉलर। इस तरह ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं। तो आप जान सकते हैं कि इंपोर्ट्स सत्तर हज़ार तीन सौ उन्नीस है और जब एक्सपोर्ट है सोलह हज़ार सात सौ बावन। अब थोड़ा एक अलग देखते हैं कि भारत और अन्य देशों का एक्सपोर्ट इंपोर्ट में नंबर वन कौन है। तो हम सबसे ज़्यादा यूनाइटेड स्टेट, सबसे ज़्यादा यूनाइटेड स्टेट से हम इंपोर्ट करते हैं 11.3 प्रतिशत, और जबकि चाइना से हम करते हैं 10.6 परसेंटेज, मतलब अप्रोक्स समझ लीजिए आप 11 प्रतिशत। ठीक है, मतलब नंबर वन में यूनाइटेड स्टेट है जिससे हम सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। लेकिन यहाँ चाइना और हांगकांग दोनों अलग-अलग दिए गए हैं, तो हम हांगकांग से करते हैं 3.5 परसेंटेज इंपोर्ट। अगर चाइना और हांगकांग को मिला लिया जाए तो सबसे ज़्यादा हम चाइना से करते हैं, ये समझ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह आपको अन्य देशों से भी तुलना करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ जानने को मिल जाएगा। अब थोड़ी जानकारी विशेष, जैसे कि हम अन्य देशों से, जैसे चाइना से हम इंपोर्ट करते हैं तो उनका टोटल का टोटल का थ्री प्रतिशत है इंपोर्ट में। ठीक है, और जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तो हम टोटल का पॉइंट नाइन्टी परसेंट ही कर रहे हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तब उनके टोटल एक्सपोर्ट का हम थ्री परसेंट इंपोर्ट कर रहे हैं और हमारे टोटल एक्सपोर्ट का पॉइंट नाइन्टी परसेंट मतलब वन परसेंट गिन लीजिए, वन परसेंट हम चाइना को एक्सपोर्ट करते हैं। बस इतना ही फर्क है, ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन तब भी उससे बहुत सारा इफेक्टिव हो रहा है।
ओके दोस्तों, तो आपको स्लाइड देख के पता चल गया होगा कि भारत से चाइना और चाइना से भारत कितने लोग आए हैं, गए हैं, मतलब और किस तरह इंडस्ट्रियल में कितना कितना डिपेंडेड है परसेंट, मतलब कितने बिलियन का, मिलियन का या ट्रिलियन का इन्वेस्टमेंट चाइना यहाँ कर रहा है या यहाँ की कंपनियों में इन्वेस्टमेंट किया है, वो आपने स्लाइड में देख लिया होगा। वो सब डिजिट लिखा पड़ा है और कंप्लीट है। ये हम डिजिट नहीं दिए हैं, जो है वो आपको दिया जा रहा है। तो आप ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा और दोस्तों को बताइएगा। हम इसी तरह के टॉपिक के ऊपर और जनरल नॉलेज के ऊपर हम बहुत जल्दी जल्दी आपको वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे। ओके मित्रों, नमस्कार।